376 Bail Matters in Supreme Court of India, आज का हमारा ये विषय है दोस्तों। Supreme Court में 376 के बेल मैटर के केसेस के बारे में हम जानकारी लेंगे। ये 376 क्या है ये बताता हूँ मैं आपको। ये सेक्सुअल ऑफेंसेस में आता है, इंडियन पिनल कोड, इसके 375 टू 376 डी ये सेक्शन सेक्सुअल ऑफेंसेस में आता है। इसमें 375 में रेप का डेफिनेशन दिया है और 376 में इसका पनिशमेंट ऑफ फॉर रेप ऐसा दिया है। तो इसमें 376, 376 ए है पनिशमेंट फॉर कॉजिंग डेथ और resulting in persistent vegetative state of victim. 376 A B है punishment for rape of woman under 12 years of age. 376 B है sexual intercourse by husband upon his wife during separation. 376 C है sexual intercourse by a person in authority. And 376 D है गैंग रेप। 376 डी ए है punishment for gang rape of on women under 16 years of age. 376 D B है punishment for gang, gang rape on women under 12 years of age. 376 E है punishment for repeat offenders. And 377 है ऑफ अननेचुरल ऑफेंसेस, अननेचुरल ऑफेंसेस। तो दोस्तों ये 376 का क्लासिफिकेशन मैंने बताया। तो इसके अंडर बेल तभी मिलता है जब कोई जो एविडेंस का लिंक है वो डिस्टर्ब है, विटनेसेस फैब्रिकेटेड है, ऐसा कुछ अगर लिंक मिल जाता है तो बेल मिलना आसान हो जाता है। बेल पहला जो मांगना है, बेल कौन से सेक्शन से अंतर्गत कंट्रोल होते हैं वो आपको बताता हूँ। सीआरपीसी जो है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, इसका चैप्टर 13 है, था चैप्टर 33 है और उसके सेक्शन 436 टू 450 सेक्शन तक ये इसके पूरे बेल मैटर के प्रोविजन है। इसमें मेन चार ही सेक्शन है। तो बेल मैटर जो कंट्रोल होता है या बेल मैटर का जो प्रोसीजर है ये क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सीआरपीसी में दिया हुआ है। इसका जो चैप्टर है वो चैप्टर 33 है और इसमें सेक्शन 436 से लेके 450 सेक्शन तक दिए हैं। इसमें मेन चार सेक्शन है, 437, 437A, 438 एंड 439। ये टेक्निकल बातें थोड़ी देर के दूर लगता है। आपको बताता हूँ कि बेल मेन कैटेगरी दो होती है बेल की। एक होता है कैटेगरी एंटिसिपेशन ऑफ बेल, अब एंटिसिपेटरी बेल, अटक पूर्व जामीन जो उसको हम बोलते हैं, ओके। तो अटक होने की संभावना है लेकिन अरेस्ट नहीं हुआ है, ऐसे समय में बेल मांगना। और दूसरा है आफ्टर अरेस्ट बेल, अरेस्ट हो गया है लेकिन ट्रायल शुरू नहीं हुआ है, तो वो एक बेल कैटेगरी है। और कन्विक्शन होने के बाद भी अगले कोर्ट में जाने के लिए भी बेल मांगने की प्रोविज़न है। तो ऐसा बेल का है। बेल के ऊपर मेरा सेपरेट, Bail Matters के ऊपर मेरा सेपरेट एक किताब भी है, बेल मैटर के ऊपर एक अलग वीडियो भी है, और आपके आईपीसी के ऊपर भी एक वीडियो अलग है, तो आप उसको देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि बेल पहले मांगना है आपको आ, सेशन कोर्ट को। सेशन कोर्ट जब डिनाई करेगा तब High Court है, High Court डिनाई करता है तब हमारा Supreme Court है जहाँ पे हम प्रैक्टिस करते हैं। और इसमें जनरली High Court डिनाई करने के बाद Supreme Court से बेल मिलेगा नहीं मिलेगा, ये थोड़ा सा डाउट लोगों को रहता है। लेकिन दोस्तों चिंता मत कीजिए, अगर जो चार्जशीट है, जो विटनेसेस हैं, इसका थोड़ा सा डिटेक्शन करते हैं, कहाँ पे भी लिंक मिल जाती है, डिसकनेक्शन मिल जाता है, तो बेल मिलने के चांसेस यहाँ पे बनते हैं। और कभी-कभी High Court बेल दे देता है, वो बेल कैंसिल करने के लिए भी अपोजिट पार्टी Supreme Court में आती है, तो उस समय High Court ने कौन से ग्राउंड के ऊपर बेल दिए हैं, वो ग्राउंड कैसे गलत लिए हैं, ये यहाँ पे हमको सबमिशन करना पड़ता है, तब जाके वो बेल कैंसिल होने के चांसेस Supreme Court से हैं। Supreme Court का थोड़ा कामकाज अलग है। Supreme Court में थोड़ी मेहनत लोगों को बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। जो भी वकील Supreme Court में अच्छी है, कोई बुरा वकील नहीं है, खाली चीटर से थोड़ा सा बचिए, कुछ चीटिंग करने वाले लोग हैं, वो चीटिंग कर देते हैं और सस्ते के चक्कर में कभी-कभी बहुत महंगा हो जाता है, क्योंकि Supreme Court ही अंतिम कोर्ट है। इसलिए मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपने बहुत महंगा करना चाहिए, लेकिन जो, अ, वकील को आप दे रहे हैं वो वकील को मेहनत कितना करना है, वो सेशन कोर्ट के डॉक्यूमेंट देखेगा, फिर High Court के डॉक्यूमेंट देखेगा, सबका स्टडी करेगा और सबका एनालिसिस करके फिर क्वेश्चन ऑफ लॉज ग्राउंड तैयार करके यहाँ पे पिटीशन बेल का फाइल होता है, एसएलपी फाइल होता है। तो इसलिए जो मेहनत करते हैं, आर्गूमेंट करते हैं, उसको अगर उसका प्रॉपर रेमुनरेशन मिल जाता है तो रिजल्ट मिलने के चांसेस गारंटेड अच्छे हैं। बस आज के लिए इतना काफ़ी है। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you, thank you very much.